हेलो एड वेलकम तो माइ चैनल दाट इस अश्टेक शॉर्ट्स मोटिवेशन मकडी मकडी अपने शिकार को फसाने के लिए जाल बुनती है छोटे-छोटे कीडे इस जाल में आसानी से फस जाते है इन कीडों का जाल से निकलना काफी मुश्किल होता है लेकिन आपने कभी गौर से देखा होगा तो पाया होगा की मकडी खुद इस जाल में एक जगा से दुसरी जगा आसानी से गुम लेती है क्या आपको पता है ऐसा क्यों होता है मकडी का पूरा जाल चिपकने वाले नहीं होता है वह इसका कुछी हिस्सा चिपचिपा बुनती है वही इसके अलावा वैसा हिस्सा जहां मकडी खुद आराम से रहती है वह बीना चिपचिपे पदार्थ से बनाया जाता है इसलिए वह आसानी से इसमें गुम लेती है वैसे अपने ही जाल में फसने से बचने के लिए मकडी एक और तरकिर्ब निकालती है वह रोजाना अपने पैर काफी अच्छे से साफ करती है ताकि इन पर लगी दूल और दूसरों कर्ण निकल जाए कुछ वेग्यानिक मानते हैं कि मकडी का पैर ओईली होता है यानि तैलिय होता है इसलिए वह जाल में नहीं फस्ती है और इसमें गुमती रहती है लेकिन सच यह हैं कि मकडियों के पास ओईल ग्लेंड्स यानि गरंतिया नहीं होते हैं वही कुछ विग्यानी किसकी वज़ा मकडी की टांगों पर मौजुद बालों को मानते हैं जिन पर जाले की चिपचिपा हट का कोई असर नहीं होता है। तो क्या दूस्तों आपको पहले ही एफेक्ट मालूम था और यदि नहीं मालूम था तो ऐसा ही एफेक्ट को जानने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।